तोपिक एंडिप्रों इस अब एलेक्ट्रों ट्रांश्पोर्ट चेंग ऑप्सीडेटिटिव फॉस्फोराइलेशन या फिर एलेक्ट्रों ट्रांसपोर्ट चेंग पता है कि मैट्रों मेंट्रिक्स में होती है इसका मतलब है कि हमने माइटो कॉंड्रिया का इसको देखने हैं कि आपके पास कौन सा पॉश्फिंट मैट्रिक्स है इंटरमेंब्रेंट स्पेस क्या चीज़ है और बाकी जो जो माइटो कॉंड्रिया से लिंक पर चेंग आप लोगों को यह सारी की सारी चीज़ें माइट्रिया का स्ट्रॉप्टर है और इसमें आप लोगों को चीज़ें जो से आपके पास निमागल टाओ इस इन ऊंभा टार ईटार में ट Na लिए इस वाल इस इन अ मैंटो कॉंडियल मेंब्रेन इन इन को पॉंड वे जिस कंपार्टमेंट को इंग आपके इस माइटो कॉंडी मेट्रिक और आप नहीं देन आप गिस इनर वे चैनल गेंद इस इनके दन्यां जो सेशाइब इस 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 इन देन तुर्ट आपके पास जो जो डिश्टरट कंपार्टमेंट्स है उसमें जो अगर हम आप ऑद्स नागर अगर आप कि की बात करते हो तो हम यह देछ लेते हैं कि मैटाइश होने में एक और इसको हम रिलेट करते हैं इस आप अदर कंपार्ट में कि आपके पास बच्चों जिसमें आप लोग देखते हो कि आपकी मैट्रिक्स के अंदर ही चाल रहा होता है तो आपके पास एक तरह कोंप्लेक्स अवेलेबल होता है जो के पाइरोवेट को इसमें आपके पास प्रेजन के प्रेजन होते हैं उसको फाइनली जो है वह वह दी कर्भॉक्सिलेशन रियक्शन के तूज से अलक्तों निकाल के एंडी एच और एक जैलरी सिटेट के मॉलीक्यूल को क्या कर देते हैं इसमें आपके पास एंडी एच और एपडी एच टू की प्रॉडक्शन है इसी तरह से अगर हम हपैटो साइट की बात रहे हैं को हपैटो साइट में आपका जो माइटो कॉंडिया है इस माइटो कॉंडिया के पास कुछ अदिशनल रिस्पॉंसिबिलिटी जी है नाइकि भी चल सकता है और यहां पर यूरीया साइकल भी चलते हैं आपके पास जो और मतलब है कि डिलूकोस यह सारे के सारे के सारे के यह नियुद्ध रिक जो इनर मेंब्रेन स्पेस हैं इनर मेंब्रेन स्पेस में आपके पास अगर माइटो कॉंज्ट्रिया में इस तरह का स्ट्रिक्टर होता आपके पास इनर मेंब्रेन में कम पोर्शन आना था लेकिन इनर मेंब्रेन में आप देखते हो कि आपके पास जो इंटर्नल पोर्शन है वो इस तरह से फोल्ड हुआ है इसका मतलब है कि आपका ज्यादा सर्फेसेरिया आपको पाय करने के लिए आपकी जो इनर माइटो कॉं लेकिन अपना सरफे सेरिया को सर्फे करने की जरूदत क्यों पेश आई थी ताकि आपके पास ज्ट्राइब क्रांसबोर्ट चेंज ज्यादा से ज्यादा कॉम्पलेक्सिए अज्यादा क्या हो सके अपके पास इनर माइटो-कॉंडिल मेंदेंद एलेक्रॉन स्क्राइप के घ्र जो कि इस और इप्लेक्सिस और इसके साथ का जो mer वाइनल एंधरिप्री की प्रुडाविशन में यूज होता है यह प्रेजन होते हैं। इनर माइटो कोंगेल मेंब्रेन कंटेन अलेक्ट्रॉन क्रांस्पोर्ट स्टेन कॉंप्लेक्सिज इसमें एक और इंजाइन भी प्रेजन होता है और उस इंजाइन का नेम है एडीपी तू एटीपी प्रांस लुकेज यह मैं आप लोगों को जब एटीपी की प्रोड़क्शन पढ़ाऊंगी ना तो वहां पर यह चीज़ करूंगी कि इस ट्रांस्पोर्गेज का क्या फंक्शन है तो मैट्रिक्स में कौन से लेकिन जो आपके इनर माइटो कॉंड्यल मेंब्रेन को प्रोस करके माइटो कॉंडल मैट्रिक्स में जाना है तो उसके लिए यहां पर कुछ होना जरूरी आपके पास इनर माइटो कॉंदिल में में डिफरेंट ट्रास्पोर्टर्स होते हैं जो के डिफरेंट टाइप साफ मॉल्लीकूल को अंदर आने की पर्मिशन देते हैं जैसे आप लोगों को याद होगा कि ग्लूपों नहीं हो जाने सिसमें बताया था कि आपका है उसके लिए स्पेसिक टाइस आफ ट्रांसपोर्टर्स का प्रेसेंट होना इनर माइटो कॉंदिल में जरूरी है और यह इंटर मेंब्रेंट से एक्शली वह स्पेस है जहां पे आपके पुल्टॉण से की बात करेंगे तो वहां पे मैं पुल्टॉण मोटिफ पोर्स की जरूगी तो उतर आपकी एक्शली इस पूर्टॉण मोटिफ पोर्स को पुल्डूश करने में आपकी जो इंटर मेंब्रेंट इस प्रेजंट इस प्रेजिए प्रेंट इनर माइटो कॉंदिल में यह इंपॉर्टेंट जो ले करती है विए इसको बदी तो मैंने आप लों इस डिपरेंट इस इस मेटाबोलिजम डिस्कुस करेंगे तो हम इन डिटेल कडेंगे अब मैस्ट जो हमने पॉयंट क्यून प्त्राइड सब्सक्रीय कि बात करने हैं इसका मतलब है कि हमारा जो चीज को इस चीज को हम चान्ट आप ने करूंगी बलके मैं सिर्फ इस पॉर्शन तक अपने डिसकुशन को जो है वो लिमिटेड रखूंगी जब तक हम एटीपी प्रोडक्शन डिसकस्ट नहीं कर लेते वह जिसमें एटीपी को बनाना है क्या है क्यों क्यूं एक सि कुसे को बना को कि विसके हैं किर इसे क्वेस्ट को बनाती हैं कि वेक्तर्ख उक्रोंगी को से एक्रोंगी जो एनर्जी है वो ATP production में यूज होती है तो बच्छो ये डाइग्राम आप लोग आप जहने तो याद कर लें तो आपके पास इननर mitochondrial membrane है और इस inner mitochondrial membrane में आपके पास four complexes हैं और complexes का वर्ड जब मैं यूज करेंगी तो आपको पता हो ना कि यह कि मतलब है कि उसमें कोई एक इंजाइन नहीं के साथ मुल्टीपल को सब्सक्राइब हो सकते हैं जैसे पाइरोवेट भी हाइडरोजिनेस complex है उसमें मुल्टीपल मॉलीटिस हैं वो इकठे बार कर रहे हैं ठीक है तो अलेक्ट्रों जाइन में आपके पास four complexes होते हैं भी इनर mitochondrial membrane और इनर mitochondrial membrane में में आपके पास यह complex है और यह आपके पास ATP synthase enzyme जब भी electron class flow chain की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि यहां पर flow of electron है electron flow करते हैं और electron की flow से निकलने वाली energy जो है वो ATP की production में use होती है so first of all we should identify कि इन electrons का source क्या है actually यह वही electrons हैं जो कि glycolysis यह PCA cycle के दुरान glucose में से निकले थे और आपने यह पढ़ा था कि glycolysis और PCA cycle में जब भी dehydrogenation होती थी enzymes इतने economical थे enzymes इतने efficient थे कि उस time उन्होंने उन electrons को कहीं waste नहीं होने दिया बलके उन electrons को यहां तो hydride की form में उन्होंने NAD plus को पकड़ा दिया था कि यह पकड़ के रखो आगे electron transport chain में होने या फिर उन्हें उन्होंने इस्पास कर दिया था एफ्टर डी को यह ही जो electron या hydrogen carriers हैं यह अब electron transport chain में आएंगे और वो electron जो के पीछे वाले enzymes में इनके पास रखाये थे उन्हें को यह रिलीज करेंगे ठीक है तो आपके पास यहां पर यह जो एक दूसरे से बिक्रेंट हैं इनके पास डिफ्रेंट अमौंट आफ जो है वो आपके लोग है hydrogen atom याइनकी जो electron को पिक्क करने की abilities हैं वो एक दूसरे से डिक्रेंट है एन्ने डी प्लस भी जो है वो molecular hydrogen को पिक्क करता है और एन एडी एच यहां एडी भी molecular hydrogen को पिक्क करता है लेकिन अपने structure के अंदर एन्ने डी प्लस इस हाइड्राइड आइन को आइड करवाता है यानि आपके पास जब भी एन्ने डी के structure को देखोगे तो उसमें दो एलेक्ट्रॉन और एक प्रॉट्रॉन प्रेसंट होगा जबके एडी के structure को जब आप explore करोगे तो आप देखोगे कि इसमें पूरे का होंगे जबके FADH2 से आपके पास जाएंगे जिसमें दो प्रॉट्रॉन और दो एलेक्ट्रॉन प्रेसंट होंगे तो यह तीज आप लोग दुबारा एक बार देखनी जिएगा और दूसरी बास मैंने आप लोगों को बताए थी वह यह थी कि आपके पास MAD और MADPH है यह वाटर सॉलबल एलेक्ट्रॉन केरियर हैं जबके FADH2 आपके पास जहाएं यह पुर्टीन के साथ पोवलेंटली अटेच होता है उन पुर्टीन को हम कहते हैं कि इस आर दी फ्लैवो पुर्टीन ऐसी पुर्टीन है जो के NAD की बज़ाए FADH2 को अपने साथ पोवलेंटली करता है एक और जो डिप्रेंस हमने इनके अंदर पढ़ा था NAD के अंदर और FAD के अंदर वो यह था कि आपका NAD at a time पूरे के पूरे हाइड्राइडाइन को प्रिक कर लेंगे हैं जिसमें आपके पास दो अलेक्ट्रॉन हैं और एक पूर्टॉन क्रेंट हैं जबके आपका अब जब कंडिशन्स फेवरेबल होंगी मजीद एक हाइड्रोजन आएगा तो चूंकि इसके पास अभी एक हाइड्रोजन की जगा है यह से पिक कर सकता है तो यह उस हाइड्रोजन को भी पिक कर लेगा और कनवर्ट हो जेगा FADH2 तो आपके पास FAD में हाइड्रोजन आइगा और आपके पास FAD है यह अपनी पार्शली रिद्यूस फॉर्म में चला जाएगा और पार्शली रिद्यूस को हम कहते हैं और फुली रिद्यूस को हम SADH2 से रिप्रिजेंट करते हैं यह कुछ ऐसे पॉइंट थे जो कि आप लों को री कॉल करना जरूदी थे अगर आपने अलेक्टरों ट्रांस्पोर्ट चेंड में दुबारा इन इन दो केरियर से होगी विकार्श आप लोगों को एक बार दुबारा यह चीज रिवाइग कराने का मक्तद यह था कि आप ल यह कुछ इंजांपल जाएं जिसमें आप लोग कोई से भी अपनी मर्जी के बता सकते हो कि अगर आप से पूछा जाता है कि किसी एंडी लिंग्स दी हाइडरोजिनेस की एक्जांपल दें तो आपने अभी तब जो गलाइप लिए पड़ें आप उनमें से को इंजांपल कर सकते हो अगर किसी एंडी पी लिंग्स दी हाइडरोजिनेस का पूछा जाता है तो जयब आप लोग पढ़ोगे तो तब बता दो गे इसी तरह से आप जो है वो एस भी को वी उसकार सकती है और एस एजी पी को भी यूज कर सकती है सब्सक्राइब को भी सब्सक्राइब को पढ़ाने से पहले मुझे आप लोगों को एक बर बतानी है मैं उन पर अभी जो है वो फोपस करें अभी मैंने सब्सक्राइब की है कि आपका जो अलेक्रों ट्रांस्पोर्ट चेंड है यह अलेक्रों ट्रांस्पोर्ट चेंड में नहीं जाएंगे तो आपका इवेंट स्टार्ट नहीं होगा तो यह चीज आपने माइंड में रखने है कि सोर्सिस का अवेलेबल होना बहुत जरूरी है यहां पर मैं आपके पास जो हैं विदिन दी बाइलोजिकल सिस्टम कितने टाइस के जो अलेक्रों ट्रांसफर रियक्शन हैं वो पॉसिबल हैं और यह किस तरह से अलेक्रों को ट्रांसफर करते हैं अगर अभी आप लोग देखो यह चीज़ समझ में आ रही होगी कि हमारे पास अगर यहां पे अलेक्ट्रों ने आना है और एस पर दीएश टू टू तो इसका मतलब है कि द पास अभी लुगिए लोगिकल के अंदर ट्रांसफर होौ सकते फिसलिंघ पर अपर यादीडि ट्रांसपर हो सकते हैं इलेट्रों टू जिसमें आप एसंपल लेसकते हो आए मैए आपके पास अगर किसी प्रूटीन के अंदर एक्टिव मॉलीकूल या एक्टिव जो है वो आइरन सेंटर प्लेजंट है तो यह आइरन की चुंके वेलंसी जो है यह प्लस त्री भी जा सकते हैं यह फैरिस और फैरिक डोनों फॉर्म के अंदर इस तो आपके पास इस हाइली इस प्रॉट इस रिदूस पॉर्म जो कि एक एक अलेक्ट्रों को पिक करती है और पिक करने के बाद यह अपनी इस पॉर्म में चले जाती है यह यहां पर आप यह जब दर करें कि अलेक्ट्रों के डिरेक्ट्र ली चांपर सॉम आडों डोनोर मॉलीकूल तो इक्सेप्टर है इसका मतलब है कि यहाँ परiset होगी इस और इसके एंदर ऐरिए को एरिट्रों सॉपर संफर करें एकटर है इसले आयरें प्रेजंट होगा इलेक्टरॉं इक्सप्ति Ya BAG W southern डार्रार loài saudis यौह अफिग्डु आपके पास है मैं टॉन प्रांसपर इंदी फॉर्म आप हाइड्रोजन एक्टम ओके आपकी बायलोजिकल सिस्टम के अंदर कुछ प्रोटीन ऐसी हैं जो के अलेक्ट्रॉन को अकेले पिक नहीं करती हैं बलके अलेक्ट्रॉन के साथ तक उन्हें प्रोट्रॉन भी चाहिए इसका मतलब है कि वह अलेक ले सकते हो कि नॉंस तिक है कि नॉंस में आपके पास एक तरफ एफ एडी की भी एग्जामपल आ सकती है एफ एडी सब्ही बीज़न को जो है वह इंडिविज़नी कि नहीं करेगा बलके हमेश्या अलेक्ट्रॉन इप्रूट्रॉन पिक करेगा या इन अधर वर्ड वह यहां पे एग्जांपल आजाती है को इंडिविज़नी की जो कि हम अलेक्ट्रॉन ट्रांस्पोर चेंड में डिस्कुस करें यह भी एलेक्ट्रॉन को पीछ तरते हैं लेकिन अकेले नहीं बलके इंक्विनेशन इस प्रूट्रॉन इंडिविज़नी तो बेर आर जो करेंसे लेक्ट्रों को इंडिविजुली पिखने लिए हुथ हां तो इस प्रूटेन्स के सेटक्क औलेक्रण इंदी फॉर्म आफ हार्डोजशन एकला हें बलिक किसी स्पीशी ने साब और नहीं करने हैं तो वह उलेक्षों क讲 अकेला टरेंगा अयां पर आपका टर्ट करना जबताक ऐलेक्टरों के Satsangah नहीं होगा जब यहां पे जो रिलीस होगा कि इस से वह ऐलेक्टरों के सासर पुलटाउन भी होगा जो वाख समझ कम यह दोगी सब्धिक होगी तब फाद्स अदरवाइस वह यहां पे इंकार करेगा कि मैंने साक्षिट जाओ जाओ फिर्फ अब थाइडरोजन के फॉर्म ऐपकि आपकी जो शुपिषी ओप्सिडाइस हो रही है इस ऐसे अप्सिडाइस पिशी में ते अलेक्रॉन के साथ प्रूतॉन में भी रिलीज होना इसे के एक फॉर्फ टाइप तॉर्फ टाइप फॉर्म इंसाइग दा बायलोगिकल थार्ड ट्रांसफर मेकनिसम है ट्रांसफर इंदी फॉर्म आप हाइड्राइड आइन अगर हम FAD की बिज़ाए NAD को देखते हैं तो इसके और भी ज्यादा जहां है वो रिक्वार्मेंट्स है FAD ने तो hydrogen की फॉर्म एलेक्ट्रॉन को पिक कर लिया लेकिन युद्धी करें और यह है यह ऐपकी जो है यह इसके लिदी जिसकी ओक्सिटीशन हो रही है अगर यह oxidized होगी इस में अकेले electron release नहीं कर सकती बलके दो electron release करेगी चास में दो proton release करेगी और इस case में आपकर यह जो portion है सब्सक्राइशन आपके पास electron transport chain में जो complexes हैं उन complexes तस जो electrons आने हैं वो कहां से आने है और दूसरा mechanism जो मैंने आप लोगों के सामने यहां पर बताया है दूसरा point जो मैंने दिसक्स किया वो मैंने यह कहा है कि biological system के अंदर electrons ने अगर flow करना है तो वो कितने mechanisms के to flow कर सकते हैं और direct flow करने के लिए आपकी protein के अंदर iron centers का present होना जरूरी है electrons can be transferred in the form of hydrogen atom और hydride हैं लेकिन इस case में आपका electron अकेला release नहीं होगा बलकि electron in the form of hydrogen atom या molecular hydrogen release होगा ठीक है जी बचुरी यहां था कोई सब्सक्राइब कर लिए और transfer mechanism को भी देख लिए लेकिन अब हमें यह भी तो देखना है कि यहां पर यह जो complexity यह complexity क्या चीज़ है इन complexity को भी अब उसके बाद हम जो है वो प्रॉपर mechanism की तरफ चलेंगे कि यह complexity कि इस तरह से ATP बनाते हैं अलेक्ट्रों क्रास्पोर्ट चेल में बच्च जब आप लोग इन complex को देखोगे ना complex 1 complex 2 और complex 3 आप यह चीज़ करोगे कि इन complex के अंदर कुछ electron carriers present हो थे हैं वन तू थी मैं त्री ही अभी बता रहे हूं आपके पास यहां पर यह चीज़ आपने देखी कि तो हमारे पास हर complex के अंदर भी कुछ electron carriers होते हैं जो कि अलेक्रॉन को करी करते हैं और फिर इस इलेक्ट्रॉन को पास कर देते हैं फ्राम वन कॉंप्लेक्स तू अदर लेक्ट्रॉन क्यारियर प्रेज़न हैं और यह वहां पे जो हैं वो क्या-क्या फंक्शन प्रफॉर्म् स्सलाइड विधेन बाइलोजिकल स्स्टम याँ विदेन अलेक्ट्रॉन से आप कुछbacks को इलेक्ट्रॉन के करें तो क्योंब 2 that this is UB Trinol, जिनको आप Coenzyme QB कहते हो, Coenzyme Q, बजब ये बड़े जहांदिस से, हर एक कंपलेक्स की जो स्पेशलिटी हो आपकी सिंगर्टिक्स पे होना चाहिए, मैं आपको ये कह रहे हम कि आपके जो different complexes हैं, इन complexes के अंदर मजीद कुछ electron carriers होते हैं, वो कौन-कौन से electron carriers है और यह कितने electrons को pick कर सकते हैं और किस form में pick कर सकते हैं जैसे अभी मैंने बताया ना कि electrons को different forms ले pick करते हैं कुछ carriers यहां तो directly यहां फिर इन दी form of hydrogen आए ता यहां फिर इन दी form of hydride हैं तो यहां पर आपने यह clear करना है कि electron transport chain में use होने वाले carriers कितने के तरुफ करेंगे दो चीज आप ठ benefiting केन चीजिस भी एक लेपte कि लेपी के लॉटरोंस तरे क्वेक्टरॉन की सब्कूराइब टो एलेक्टरोंस लेकिन यह अलेक्ट्रॉं को हमेशा हाइड्रोजन एक्टम की फॉर्म में एक्सेप्स करता है यह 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 इक्सेप्स करेंगा इन्हीं यूबिक नौन में हमारे पास जो कोइंटन क्यू है है इसकी यह स्पेशियलिटी है कि जस्ट लाइक एस डी मॉलीक्व यह बी अलेक्रों को एक सीप्वेंस में एक्सेप्स करता है यह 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 कोईंटन को इसका मतलब है कि एक अलेक्रों को एक इसका करने के बाद यह अपनी पार्शली रिडियूस फॉम में चला जाएगा और अभी थोड़ी तेर पहले मैंने आपको बताया कि जितने भी क्यू नौन्स हैं इनकी जो पार्शली रिडियूस फॉम को हम कहते हैं सैमी क्यून्स एक्सेटी बिलॉंग करता है इसलिए यह वाला इसके उपर भी अप्लेक्स का पार्ट है वह अगर तो यह एक को पिक करेगा तो यह अपनी पार्शली डिडियूस फॉम में चला जागा और यह याद रखेगा कि हमेशा पार्शली डियूस फॉम में मजीद एक अलेक्ट्रों की स्पेस अवेलिबल रहती यह एगर में दुबारा इसको दूसरा युद्र अलेक्ट्रॉन मिलता है इसकी यह जो पार्शली डियूस को है यह मजीद उस ऐलेक्ट्रॉन को पित तरेगी लेकिन श tentang की फॉम में हो यह अपनी फुली डियूस फॉम के अंदर कंवर्ट हो देगी एंड फुली रिडियूस फॉर्प इस वह तब तक अलेक्ट्रों को मजीद पिक्नि कर सकता जब तक यह करने के बाद अपनी दुबारा से इस को क्या कर लेगा बच्चो एक चीज़ आपने याद रखनी है पहले वहने आपनों को नंबर आफ अलेक्ट्रों बताएं जो इसने पिक कर सकता है मैक्सिमम नंबर आफ अलेक्ट्रों वह सूथ है किस फॉर्म के अंदर सक्टर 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 में तिक करेगा यह भी वहने बता दिया एक और चीज़ आपने यहां पर माइट में रखनी है वह यह है कि आपकर जो कोईजाइम क्यू है इसकी नेचर की अगर बात करते हैं तो फडास्टर मेंबरेन इसा की आपका ज़ी कोई-दान की यह यहां मैंब्रेन है उसके आपके पैस अंदर यह धने क्राइजन क्या होता है कि यह एक क्लेक्स एक्पलेक्स के पकड़ता है आपके पास लृइन है इनर मीमेंब्रेन की में बात करते हैं और यहां पर आपका complex 1 पढ़ा हुआ है this is complex 2 complex 1 और complex 2 के दरम्यान जो है वो अच्छी खासी स्पेस है complex 1 में अगर NADH से या FADH 2 से electrons को पिक किया है इसने उन electrons को बेजना है complex 2 की तरफ complexes को move नहीं करेंगे यह complex क्या करेगा अपने electrons को ट्रांसफर कर देगा फोइंजाइन Q को एक electron करेगा तो यह semi-Q non में convert होजेगी और अगर दो electron transfer कर देगा तो यह अपनी reduce form में convert होजेगी यह जो आपका फोइंजाइन Q है बिकाज यह non-polar है hydrophobic है यह membrane के इस hydrophobic environment के अंदर जो है वो अच्छा खासा जो है वो सेट हो सकता है और दूसरी इसकी प्र जो है वो specialty यह है कि यह small molecule है which means कि यह as a shuttle act कर सकते है यहां से electron उठाएगा और next complex तक move कर देगा और यहां पर जाके अपने electrons को क्या कर देगा रिलीज कर देगा electrons को रिलीज करने के बाद यह वापिस अपनी oxidized form में आजेगा और वापिस complex 1 से आके मज़ीद electrons को पिक करके transfer करेगा we can see कि आपके पास यह स्मॉल हाइड्रो फोबिक मॉलीकूल है इस एक्ट एस अ molecular शर्टल यह electron की shuttle system के तोर पर बाद कर रहे है शटल उसी को गहते है ना जो के exchange करवाता है कोई medium में जो हो किसी किसम की movement करवा रहा है तो यहां तो कॉइंज क्यूभी electrons के shuttle system के तोर पर एक्ट कर रहे है विच मींज कि दो complex के दर्म्यान जो electron का flow है या जो ट्रांसफर है यह उसको फेसिलिटेट कर रहे है एक कंप्लेक्स को पिक करता है और फॉरी तोर पर जाके दूसरे complex में electron को क्या कर देता है रिलीज कर देए ओके यूभी के नॉन के बाद आपके पास जे सेकिंड के टांगे की जो कि लक्रीव के जो विठीच के आपके में अंधर प्रेसंट आपको फेलिर नहीं जोटीपलीवkaar की सब को आपको यूअ प्रेदेंट कर्स आपी उसका हुए है को कि गहांग की यह जो संसथा आफुलिक्स नहीं från है पहली जो मैंने आप लों को स्टार्टिंग में बताई थी कि जब ऑपने किसी एलेक्टरों केरियर को देखना है इस फूर कि यह देखना है कि इस तरह से शीक्राइब करते हैं इस होती हैं जिन में प्रेज़न होते हैं इसमें अगर इनने आइरें प्रेजन तो यहां पर यह एलेक्ट्रॉन को इसमें आप लोगों को अलेक्ट्रॉन के साथ हाइड्रोजन जो वो ट्रांसफर करने की जरूरत नहीं है बलके यह डायरेक्ट्रॉन को पिक करते हैं इसमें अपके पास जैसे मैंने यूबी इना उलेक्ट्रॉन को पिक करते हैं और जोनों एक इसमें इसमें आपके पास टोटल नमबर आप लेक्ट्रॉन कितने हैं तोटल एलेक्ट्रॉन की बात करने हैं जो यह पिक्ट्रॉन को पिक करने के बाद जब यह यह अगर दुबारा आगे किसी स्पिशी को एलेक्रॉन ट्रांसफर करेगी और वापिस अपनी आप्सिडाइस पॉम में आएगी तो तभी यह आईरन जो है यह मजीद एक सकते हैं तो साइटोक्रोम में आपके पास रेंग ग्रॉप यह आईरन जोपर सेंटर प्रसेंट होते हैं एक एक एलेक्ट्रॉन को डिरेक्ट्रॉन को डिरेक्ट्ली एक्सेप्ट कर सकते हैं सब्सक्राइब एक्साइड यह एंगे है यह फ्री फार्म में जो सकते हैं कि आपका अगर साइटोक्रोम एप्ट्रॉम फी नहीं हो सकता है कि आपका जना साईटोक्रों अप्लेक्ट्प्लेक्ड्स प्री में है या कॉंपलेक्स फोर में है तो यह उसके साथ यहां पर होगा यह इस पूटीन के साथ होगी यह यह इलेक्टर ऑपके आपका जो साइटो क्रूंग है यह को यह इसकी साथलोबल एलेक्टरां इसकी नेचर है कि यह साथलोबल एक इन यद्यौ को भी तस यह प्लाद्रेम के नंदर ही रहता था एक प्लेक्स इलेक्रों पिक टाठा दीछे को साथा लेकिन आपका जो साइटो क्रोंग पूब्स है है इसकी नेचर तो है लेकिन यह कहां पर प्रैसेंट होता है इंतर मेंब्रेन स्पेस में आपकी और इनर माइटोकॉंडिल मेंब्रेन के दर्मियान जो स्पेस है यहां पर यह साइटोफ्रोंग स्पीट एटैच होगा यहां पर यहांपे यह सब्सक्राइच में आपको पता चल गई कि क्यों वहां पर प्रेसंट आ इसकी हाइडरोफिलिक मॉलेक्ञुल के अंदर नहीं आ सकता जबकर मैं था जब के पाइडरोफोर्बिक कि अ है किए इसकी हईलोफोबिक मेंचरन के व्जाद से इसका हूँक सुरॉपॉक किसके दो न्यू vá स्फेस का आट इनकर एंवार्मेंट है जो हाँटोफोबिक The next point is iron-suffin-suffin-britene. मैं कोई सहीं पीर. रुक जैंगे, मचोई सही दबी नहीं है, 3 30. मैं मोई रोगेन का गए. क्या किया पुछो हो है, हईड्रोजें का क्या कुछ प्रोगा? यह उसमें वो हैरोजेन कபाता ही तो आप आपीज्टाघ वालए ठैप्ने यहां पर use होे हैं यह आप यहां पर इस कॉंप्लेक्स के दर्म्यान करोगे ना कि इस तरह से तो वहां पर बिताओंगी वह हार्डोजन की दरगें इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा ओके आपके पास थर्ड एलेक्ट्रॉन की जिसमें आइरन सल्फर पुटीन्स आती हैं पहले मैं स्लाइट से इसकुछ आप लोगो एक बार रिवाइस करा देती हैं उसके बाद आप लोग जा वो आइरन सल्फर पुटी को प्रूजल में जिदे हैं इसनो उनियो इदन यह दिजांगा उसका मतलब AI जाता है उसमें शेपांप लोगो करते हूए को यानि एक प्रतौों सकतुर्ट से lauream सब्सक्राइब करें को भी अपने इंकार पूरे इस पूरे के पूरे के सामने साइटो क्रों से और ये इनकी मल्टीपल साइप से मैंने और बी आपको बताया कि यह इंटेज्डरल में प्रूटीम के साथ होती है लेकिन आपके पास थर्ड थाइप है साइटो क्रों यह वाटर वाटर है और यह आपके पास यूजिली इनर माइटो कॉम्प्रियल इंकर मेंब्रें पेस्ट जो है वहाँ पर यह प्रेजन होती है यानि तर्फेश जी आंडि माइटो कॉंदिल मेंब्रें वहाँ पर आपका ज्रावल साइटो क्रोंगरों कि अपने इस से पहले पढ़ा था उसमें यह इसमें आईरन सलफर सैंटर्स ब्रेजिजिए आइरन सांटर्स रोटेंगे इस् और यह किस तरह से जहां वह और रिड़क्शन रियक्शन में यूज होते हैं जो आपके पास जो है वह आइरन एक्टम जो है वह जिए जब किसी प्रूटीन के साथ होता है तो वह डिफरेंट कॉडिनेशन कॉम्पलेक्सिस की फॉर्म में प्रेजन होता है जैसे यहां पर कर देंग होते हैं। ईससी मिए इस अपके लिफर के साथ गभी टाइच्ट होते हैं किसी प्रूटीन में उर्ट, उससात को अपके पास आपके लिफर कंटर की तो आपके पास जैसे आप यहां वहां office आपके सकते हो कि आपके पास वार्टिन क्या परिटव में आयरन भी में यह जो सफर हैं का function में कोई इंपोर्टन ओल रहें हैं है सिर्फ आईरन की attachment में तेखेंड के साथ इन दो आईरन के साथ दो सल्फर एक्टम्स भी अगैस हैं यह वाले जो सल्फर का काम करें और तीसरी आपके पास टाइट है पुर्टीन इसमें आपके पास गुड़ी यह वाले को मैं यहां से कैंसल करें लिकाज यह सिर्फ और सिर्फ अटेट्वर का काम करते हैं जो कौारडिनेशन कोफ लेक्टर्स में आपके पास 4 iron और 4 sulfur present है तो आपके पास जो iron sulfur proteins होती है उसमें आपके पास different centers present हो सकते है single iron भी present हो सकता है जो के electron को accept कर सकता है आपके पास two iron two sulfur centers भी हो सकते हैं four iron four sulfur centers भी हो सकते हैं और इनका भी function क्या है कि यह electron को accept करती है और कितने electron को accept करती है एक electron को accept करती है और उसको donor से acceptable की तरफ transfer करते हैं तो तीन proteins आपने यहां पर discuss की पहली आपने आपके पास यहां पर आगे अगर क्विनों है तो दोनों को प्रिक कर सकते हैं अगर आपके पास कुछ साइटो क्रोम है जिसने electron को पिक करना है तो इसका मतलब है वो सिर्फ एक electron को पिक करेगा दूसरा electron पिक नहीं करेगा और इसी तरह से अगर आपके पास आगे यह आपको पता होना चाहिए कि यह आप लोगो ने यह देखना है कि आपके पास जो आगे भी हम जाके देखेंगे और इसकी को विटनस करेंगे कि आपके बिस्ट्रेंट अलेक्रों कैरियर्स हैं वो तो एक खास सीक्वेंस में प्रेजंट होते हैं लाइक कभी भी जब मैं आप आपसे डिसक्स करूंगी एलेक्ट्रों ट्रांस्पोर चेंट तो मैं यह नहीं कहूंगी कि आपका जो कॉम्प्लेक्स 5 है वो पहले आ रहा है और कॉम्प्लेक्स 2 बाद में आ रहा है हमेश्या पहले कॉम्प्लेक्ट 1 होगा के फिर कॉम्प्लेक्स 2 वोगा कैके उसके बाद में कोई डोजिक है की इसी सीक्वेंस में क्यों ब्रेज क्रेंट होता है को सीखनी की सीट्रॉ इलेक्रों कोिजिए नहीं करेंगी यह सब तक यह एपनी-शिद्रॉं नहीं होगी, जब तक मीडियम में कोई दूसरी स्पिशी अवेलेबल ना हो, जिसकी अलेक्राओं के लिए अफिनिती इस पिशी से ज्यादा हो, यानि Oxidation Reduction Reaction तब तक पॉसिबल नहीं होगा यह स्पिशी अपना एलेक्ट्रॉन तब तक रिलीज नहीं करेगी जब तक मीडियम में लियर बाय तो एक्षी स्पिशी अवेलेबल ना हो जिसकी एलेक्ट्रॉन के लिए जो अफिनिटी है वो प्रीएस स्पिशी से ज्यादा ह तक यहां से रिलीज होने वाला एलेक्ट्रॉन फोरी पर पर यह फिक्स करें और अपनी डियूस फॉम में चलिया जाए इसका मतलब है कि आपके पास जो फ्लो आफ एलेक्ट्रॉन है यह एलेक्ट्रॉन की अबिलिटी को देखते हुए होता है यानि आपके पास हमेशा वो ऑग्स पिशी जिसकी एलेक्ट्रॉन अफीनिटी वैलिउयू यहां से यहां पे रिडॉ। पोटेंशल की लिट इस्यक रिडॉक्स प्याग़न को किरीक्टॉ bisa you आप यहां पर यह देखोगे high redox potential will result in acceptance of electron कि आपके पास यहां पर जो complexes है electron transport chain इसने हमेशा आपके complex 1 का redox potential है यह complex 2 से कम होगा ठीक है complex 2 का redox potential complex 1 से ज़्यादा है लेकिं complex 3 से कम है इसका मतलब है कि complex 1 सब्सक्राइब कर सकती है लेकिं complex 3 से लेक्राइब नहीं करेगी बलके जब complex 3 के पास आएगी तो लेक्राइब करने पड़ेंगी complex 3 का redox potential complex 2 से ज़्यादा है लेकिं complex 4 से कम है इसका मतलब है कि nearby जो complex 4 पड़ाव है वह यहां से electron को accept कर सकते है तो यह electron को accept करेगी और फाइनली आपके पास आपके पास आपके पास आपके पास यह अरेंग्मेंट करती है reduction potential के उपर यानि अगर आप इन electron carriers को देखो आपके पास यह electron carriers इस तरह यह तरह के सबसे पहले आपके पास क्यों होगा युभी उपी किनों के बाद तो जब भी इंडे इस ने आएगा इसका रिड़क्शन पोटेंशल जो है वो एक खास सीक्वेंस में होंगे कभी साइटोप्रों सी पहले नहीं आ सकता साइटोप्रोंबी विकॉज आपके पास यहां पे अगर ऑडर डिस्टर्ब हो गया उससे जो है वह आपकी अपने माइंड में रखना वो यह है कि अगर आपके पास कोई एसकी सिशी है कोई ऐसा है जो के अलेक्ट्रों प्र क्या हो जाएगी ब्लॉक हो जाएगी ठीक है विकॉज एलेक्ट्रों के फ्लोर से निकलने माली एनर्जी प्रुटॉन कंपिंग करेगी और यह प्रुटॉन कंपिंग से जो इनर्जी प्रुटॉस होगी इसको यूज करते वे अटीप संतेज में एटीपी बना है इस देर ऐसी कि juicy घिधर विए विधित ट्रीख concret ीडिव में प्रुटॉन कंपिंग नहीं है तो पुर्टॉन मोलेश को नहीं होगी तो इक पनले बिज़ अकुको unreal लेक्टान से लेकिन अब भी आप लहों ने एकिस तरह से होता है लेकिन अब लोगे ji ahoy luckyश के पाड़ झाल झाल